Hey guys welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ Ayur herbal amla and Shikakai with Reetha shampoo का रिव्यू शेयर करने लगी हूँ। गाइज़ ये रिव्यू आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप आयुर शैम्पू यूज़ करते हैं या फिर इसे यूज़ करने का सोच रहे हैं तो ये रिव्यू आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। क्योंकि मैं ये जो रिव्यू और डेमो शेयर कर रही हूँ ना, इसकी मैंने ten Bottles यूज़ कर ली हैं। टेन की भी फिफ्टीन Bottles मैंने इसकी यूज़ कर ली हैं। पिछले एक डेढ़ दो साल से मैं ये वाला शैम्पू अपने बेटे को यूज़ कर रही हूँ। हमारे घर में सभी यही वाला शैम्पू यूज़ कर रहे हैं। इतना टाइम यूज़ करने के बाद मैं अपना ऑनेस्ट रिव्यू आपके साथ शेयर कर रही हूँ। होप गाइज़ आपको ये वाला रिव्यू आपके लिए हेल्पफुल हो। तो गाइज़ वीडियो अगर थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ ये है Ayur herbal amla and Shikakai with Reetha shampoo. Local market store से मैंने इसे बाय किया है। इस शैम्पू की मैं जितनी तारीफ़ करूँ उतनी कम है। मुझे ये शैम्पू इतना अच्छा लगता है। पिछले दो दो सालों से आप मेरी वीडियोस देख रहे हैं, जशन की वीडियोस देख रहे हैं। आपने उन सभी वीडियोस में देखा है कि पिछले दो सालों से मैं ये वाला शैम्पू जशन को यूज़ करती हूँ। अगर दो साल पहले के आप वीडियो देखेंगे तो उसमें आप सबको पता है कि मैं जशन को कई बार क्लिनिक प्लस शैम्पू यूज़ करती थी और उसमें जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा मतलब लेंथ जो बालों की थी लेंथ जो थी ना वो इतनी ज़्यादा लंबी नहीं थी, नॉर्मल थी। बट अब उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे और इतने हैवी हो चुके हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी हेयर फॉल की उसे प्रॉब्लम नहीं है, डैंड्रफ, ईचिंग, स्कैल्प इन्फेक्शन कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। गाइज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप जशन के बाल देख सकते हैं कि उसके बाल कितने ज़्यादा लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग, हेल्दी बाल हैं, इतने मजबूत उसके बाल हैं। हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं हुई है। उसके बालों की जो लेंथ इंक्रीज़ हुई है वो जस्ट आयुर शैम्पू के यूज़ से ही हुई है। यही शैम्पू से मैं रेगुलर यूज़ कर रही हूँ। अगर आप भी अपने बालों को लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग, हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप ये वाला शैम्पू ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। गाइस जब से मैंने ये वाला शैम्पू यूज़ करना शुरू किया है, मैंने कभी भी कोई भी और शैम्पू ट्राई ही नहीं किया है। मुझे इसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे लगे हैं। क्वांटिटी हमें इसकी इतनी अच्छी मिल रही है, सिर्फ ढाई सौ रुपये में आप इसकी पूरी बॉटल वन के जी की बॉटल बाई कर सकते हैं। अन वन थाउजेंड ग्राम हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है, एक हज़ार एम एल हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। आंवला, शिकाकाई, रीठा इसके इंग्रेडिएंट्स है। पीएच बैलेंस बनाकर रखिएगा। कंट्रोल हेयर फॉल, सच में ये इससे हेयर फॉल कंट्रोल होता है। मुझे कई लोग कमेंट भी करते हैं कि इस शैम्पू को यूज़ करने से हमारे हेयर फॉल होने लग गया, बट गाइज़ मुझे ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं लगी है। आपके पास वो सारी वीडियोस हैं, आप मेरे चैनल को ओपन करके वो सारी वीडियोस देख सकते हैं। कोई एक साल पुरानी है, कोई कोई वीडियो छः महीने पुरानी है, कोई मैंने लेटेस्ट डाली है कि पिछले दो सालों से मैं यही शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। और आप सबने देखा है कि जशन के बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। तो गाइज़ ये भी आयूर का ही शैम्पू है, ये इसकी एक और पैकेजिंग आती है। तो आप देख सकते हैं कि जशन को मैं इस तरह से हेयर वॉश करवाती हूँ। जो शैम्पू है ना उसे मैं पहले पानी में मिक्स कर लेती हूँ। वैसे तो ये बिल्कुल नेचुरल हर्बल शैम्पू है, आप चाहे तो इसे डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर पानी में मिक्स करेंगे तो जिसके थोड़े बहुत केमिकल है वो भी बालों पर बिल्कुल भी असर नहीं करेंगे। लेदर इतना ज़्यादा अच्छा करता है ना कि अगर आपने बहुत ज़्यादा ऑयलिंग नहीं किया तो सिर्फ एक बार शैम्पू करने से ही आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएंगे। इस शैम्पू से डेंड्रफ की प्रॉब्लम भी अगर आपको है तो वो प्रॉब्लम भी आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। फर्स्ट वॉश में आपको ये वाला शैम्पू थोड़ा सा ड्राई फील हो सकता है, बट जब आप इसका रेगुलर यूज़ करने लग जाएंगे तो आपको ये वाला शैम्पू बहुत अच्छा लगने लग जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि जशन को मैं यही वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। पिछले दो सालों से मैं ये वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ, तभी मैं अपना Honest review आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप चाहे तो ये वाला शैम्पू अपने लोकल मार्केट स्टोर से ईज़िली बाय कर सकते हैं। तो देखिए गाइज़, ऑयलिंग करने के बाद भी आप जशन के बाल देख सकते हैं कि उसके बाल बालों की जो लुक है ना, बालों बालों की जो लेंथ है वो कितनी ज़्यादा अच्छी है। बिल्कुल क्लोज से मैं आपको उसकी ब्रेड दिखा रही हूँ कि उसके बाल बाल इसी शैम्पू से इतने ज़्यादा अच्छे हुए हैं। अगर आप सीक्रेट जानना चाहते हैं तो उसका सीक्रेट यही है कि Jashan Ayur herbal shampoo use करता है, पिछले दो सालों से यूज़ करता है। अगर आप भी अपने बालों की लेंथ को इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आप ये वाला शैम्पू ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको ये वाला शैम्पू बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। मैंने अपना Honest review आपके साथ शेयर किया है इसकी 10 से 20 बॉटल यूज़ करने के बाद। तो गाइज़ इस तरह की आपको इसकी पैकेजिंग मिलेगी। एक दो और पैकेजिंग में भी ये वाला शैम्पू आता है, वो भी मैंने बाई की हुई है, उसका रिव्यू भी मैंने आपके साथ शेयर किया है। इस बार मैंने ये वाली बॉटल बाई की है। इस तरह की आपको इसकी पैकेजिंग मिलेगी। डार्क पर्पल कलर का ये शैम्पू है। इंग्रेडिएंट्स इसके इतने ज़्यादा अच्छे हैं, नॉर्मल हेयर के लिए बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है। कम से कम दो महीनों तक आप इस बॉटल का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप हफ्ते में दो बार भी हेयर वॉश करते हैं, दो से तीन महीने आराम से ये निकल जाएगा। वन थाउजेंड एम एल हमें इसकी क्वांटिटी मिल रही है। टू सिक्सटी इसका एम आर पी है, बट ईजिली टू फोर्टी या टू फिफ्टी में आप इसे बाई कर सकते हैं।
अब तक गाइस इसकी मैं 10 से 20 Bottles यूज़ कर चुकी हूँ। एक महीने या डेढ़ महीने बाद हम इसकी नई बॉटल हमेशा लेते हैं तो दो सालों में आप खुद सोच सकते हैं कि मैंने कितनी Bottles इसकी यूज़ कर ली हैं। मेरा कोई भी और Shampoo यूज़ करने का मन नहीं करता। गाइस जब आप इसे फ़र्स्ट टाइम यूज़ करेंगे ना, आपको ऐसा फील हो सकता है कि इस Shampoo से ना आपके बाल ड्राई हो रहे हैं। सेकंड वॉश, थर्ड वॉश में भी आपको ऐसा फील हो सकता है। बट जब आप इसका रेगुलर यूज़ करना शुरू कर देंगे ना तो आपको ये Shampoo इतना ज़्यादा अच्छा लगेगा। हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, डैंड्रफ नहीं होगा, कंडीशनर लगाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतना अच्छा वाला ये Shampoo है। जैसे कि आप सबने देखा गाइस कि जशन को मैं यही वाला Shampoo यूज़ करती हूँ। जशन के अलावा भी घर में सभी यही वाला Shampoo यूज़ करते हैं। अपनी बेटी को भी मैं यही वाला Shampoo यूज़ करती हूँ। तो अगर आप भी कोई अच्छा Shampoo ट्राई करना चाहते हैं तो आप Ayur herbal amla and Shikakai with Reetha shampoo use करके देखिए, आपको इसके रिजल्ट इतने ज़्यादा अच्छे लगेंगे कि आप इस Shampoo के फ़ैन हो जाएंगे। होप गाइज ये वाली वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो। तो गाइज़ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.